नमस्कार साथियों, RKSMBK ऐप को तृतीय चरण के आकलन के लिए रेडी किया जा चुका है। यही जानकारी मैं RAM NIwas MEHRA आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो साथियों, वीडियो को आप बिना स्किप किए पूरा अवश्य देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। साथ में घंटी वाले बेल आइकन को अवश्य दबाएं, क्योंकि इसी प्रकार के महत्वपूर्ण कंटेंट की जानकारी आपको चैनल पर सबसे पहले दी जाती है। तो चलिए साथियों, देखते हैं ऐप की नई जानकारी। सबसे पहले आपके जो सिस्टम है, आपके पास मोबाइल है, उसमें जो RKSMBK ऐप आपको मिलेगा उस पर आपको क्लिक करना है, जहां मैं आपको हाईलाइट करके बता रहा हूं। ऐसा RKSMB का लोगो है तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, ऐप आपके सामने इस तरह से रन करने लगेगी और अब इस तरह का पेज लेकर आपके सामने उपस्थित होगी, जिसमें आपको बताया जाएगा आकलन चरण अब शुरू हो गया है। तो आपको थोड़ी देर वेट करना है, फिर ऐप आपके सामने इस तरह की इन्फॉर्मेशन लेकर आएगी। तो अब आपको यहाँ देखना है, यहाँ आपको इंपॉर्टेंट चीज़ बताई जाएगी, उसको आपको रीड करना है। उस कक्षा, विषय और विद्यार्थियों का चयन करें जिसके लिए आप आकलन पूरा करना चाहते हैं। तो आपको जो यहाँ आगे बढ़ने का बटन मिलेगा, इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, फिर से आपके सामने इस तरह की इन्फॉर्मेशन आएगी। यहाँ आपको बताया जाएगा ऐप के माध्यम से विद्यार्थी के आकलन पत्र का फोटो ले। तो अब आपको फिर एरो जैसा निशान यहाँ दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, नया पेज आपके सामने इस तरह से खुलकर आ जाएगा। तो आपको यहाँ जो इन्फॉर्मेशन दी जा रही है उसे भी रीड कर लेना है। आकलन पत्र और ऐप पर विद्यार्थियों का नाम सत्यापित करें और पुष्टि करें। इस तरह की इन्फॉर्मेशन अब आपको ऐप पर मिलेगी। तो आपको सबसे अंत में ऑप्शन मिल जाएगा आगे बढ़े नेम से, तो आपको यहाँ क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे, अब ऐप इस तरह से खुलकर आपके सामने यहाँ आ जाएगी। तो आपको सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ यहाँ दिखाई देगी, अभी यहाँ आपको बेल आइकन दिखाई देगा और उस पर एक नोटिफिकेशन भी दिखाई देगा। तो सबसे पहले आपको इस बेल आइकन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे, आपके सामने इस तरह की इन्फॉर्मेशन आएगी। यहाँ पहला नोटिफिकेशन आपको मिलेगा RKSMBK 3 समय रेखा की जानकारी आपको यहाँ नोटिफिकेशन के माध्यम से दी जा रही है। तो आप यहाँ क्लिक कीजिएगा। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे, आपके सामने इस तरह की इन्फॉर्मेशन अब खुलकर आ जाएगी। तो आपको यहाँ देख लेना। हालांकि साथियों, मैं अपने पहले ही वीडियो में आपको इन सब चीज़ों की जानकारी दे चुका हूँ कि RKSMB के जो आकलन 3 होगा उसका समय चक्र क्या रहने वाला है, आकलन कब से स्टार्ट होगा, परंतु मैं आपको फिर से याद दिला रहा हूँ कि कहीं आप भूल ना जाएँ। तो इसके लिए आपको यहाँ जो इन्फॉर्मेशन दी जा रही है इस सबको अच्छे से रीड करना है। उसके बाद ऐप जो आपको नोटिफिकेशन दे रही है, यहाँ आपको सबसे पहले इन्फॉर्मेशन भी कुछ डिस्प्ले होगी। दूसरे चरण के बारे में जानना आप चाहते हैं तो यहाँ क्लिक कर सकते हैं। आपको यहाँ यूट्यूब पर जो वीडियो है उन उनके थ्रू इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। उसके बाद दूसरी इन्फॉर्मेशन जो आपको यहाँ मिलेगी, ऐप द्वारा आकलन करने की प्रक्रिया यदि आप समझना चाहते हैं तो आप यहाँ क्लिक कर सकते हैं। इस तरह से आपको सब लिंक दिए हुए हैं। अब अगली जो इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ दी जा रही है, कक्षा प्रक्रिया को आप यहाँ समझे। यदि आप कक्षा की प्रक्रिया समझना चाहते हैं तो यहाँ जो आपको यूट्यूब के लिंक दिए गए हैं उन पर सीधे आप क्लिक करके बहुत सारी इन्फॉर्मेशन यहीं से ऐप से अर्जित कर सकते हैं। अब साथियों देख लेते हैं कि अब ऐप पे और क्या बदलाव आया है। तो उसके लिए मैं एक बार अपना जो नोटिफिकेशन आ रहा था इससे बैक आ जाता हूँ। जब हम बैक आएंगे तो इस तरह की इन्फॉर्मेशन आपके सामने आएगी, आप फिर से बैक आ जाइएगा। अब ऐप आपके सामने इस तरह से खुलकर आएगी। साथियों मेरा वीडियो पहले लेने का उद्देश्य यही है कि आप ऐप पर कार्य करना अच्छे से समझ जाएं, ताकि जो RKSMB का आकलन हमारा तृतीय होगा इस उसमें आपसे किसी प्रकार की गलती नहीं रहे। तो अब आपको यहाँ से ऐप को देखना है, आपको कौन कौन सी कक्षाएं दी गई है, उनमें क्या क्या सब्जेक्ट आपको अलॉट किए गए हैं, वो इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ डिस्प्ले होगी। जैसे मैं एग्जाम्पल के रूप में बता रहा हूँ कि कक्षा तीन में मुझे इंग्लिश और मैथमेटिक्स दी गई है। इसी तरह जो भी आपको सब्जेक्ट दिए गए होंगे उनकी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ डिस्प्ले होगी। उसके बाद कक्षा चार में मुझे क्या क्या दिया गया है तो वो इन्फॉर्मेशन भी ऐप हमारे सामने यहाँ डिस्प्ले कर रही है कि मुझे इंग्लिश सब्जेक्ट में टीचिंग करवाता हूँ और मैथमेटिक्स टीचिंग करवाता हूँ, मैंने कार्य पूरा किया है या नहीं किया है उसकी इन्फॉर्मेशन भी यहाँ आपको दिखाई दे रही है। तो ऐसे ही आपके कार्य की इन्फॉर्मेशन भी आपको ऐप यहाँ बताएगी। तो आपको इस जानकारी को चेक कर लेना है कि जो ये जानकारी आपके सामने आ रही है या सही आ रही है या नहीं आ रही है, और यदि नहीं आ रही है ऐप मेंटर है उनसे आप संपर्क कीजिएगा।
ब्लॉक के जो
उसके बाद ऐप आपको यहाँ सबसे अंत में बताएगी डेटा प्रविष्टि शुरू करें, जहाँ मैं आपको हाईलाइट करके बता रहा हूँ, तो आप यहाँ भी क्लिक करके देख सकते हैं। तो आप यहाँ क्लिक कर लीजिएगा। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे इस तरह की इन्फॉर्मेशन आपके सामने यहाँ डिस्प्ले हो जाएगी। आपके पास कौन कौन सी कक्षाएं उनकी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ दिखाई देगी। जैसे मुझे यहाँ कक्षा तीन की इन्फॉर्मेशन दिखाई जा रही है, कक्षा चार की भी इन्फॉर्मेशन दिखाई जा रही है। तो मैं इन दोनों क्लास का क्लास टीचर हूँ, ये इन्फॉर्मेशन मुझे यहाँ से मिल रही है। तो आपको भी इसी तरह यहाँ डिस्प्ले होगी। अब यदि आप डेटा प्रविष्ट करना चाहते हैं तो ऐप आपके सामने और क्या इन्फॉर्मेशन लेकर आती है तो वो जानकारी भी मैं आपको यहाँ से दे देता हूँ। जैसे मैं यहाँ से कक्षा तीन सेलेक्ट कर रहा हूँ तो मैंने यहाँ क्लिक कर लिया। जैसे मैं यहाँ क्लिक करता हूँ मेरे को सेक्शन सेलेक्ट करने के लिए ऐप कहती है, तो मैं यहाँ सेक्शन मेरे विद्यालय में एक ही चलता है तो मुझे यहाँ ए डिस्प्ले हो रहा है तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद अगली इन्फॉर्मेशन ऐप मेरे सामने फिर से लेकर आ गई है कि भाई मैं जो डेटा प्रविष्टि करना चाहता हूँ वो इंग्लिश की करना चाहता हूँ या मैथ्स की करना चाहता हूँ। तो यहाँ से हमें सब्जेक्ट चुनने के लिए कहा जा रहा है, तो मैं एग्जाम्पल के रूप में आपको यहाँ बता दूँ कि मैं यहाँ इंग्लिश चुन लेता हूँ। तो मैं यहाँ क्लिक कर लेता हूँ। जिसे मैं यहाँ क्लिक करता हूँ अगला ऑप्शन ऐप हमें नीचे अवेलेबल करवा देती है आगे बढ़े नेम से, जहां मैं आपको हाईलाइट करके बता रहा हूं। तो आप भी यहां इस तरह से चेक कर सकते हैं। साथियों वीडियो का उद्देश्य मेरा यही है कि आप जो ऐप पर नया अपडेट आया है उससे यथाशीघ्र परिचित हो जाए, क्योंकि अपना जो RKSMB के आकलन है वो थ्री स्टार्ट होने ही वाला है। तो मैं ऐप से आपको इस वीडियो के माध्यम से परिचय करवा रहा हूँ। तो आपको जो आगे बढ़ रहा बड़े नाम से ऑप्शन मिल रहा है इस पर क्लिक कर लेना। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे इस तरह आपके कक्षा में इस कक्षा में कितने विद्यार्थी है उनकी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ बताई जाएगी। आपको यहाँ मिलेगा रेड कलर में अलग लिखा दिखाई देगा, पूरा नहीं हुआ है। इस कक्षा में मेरे पास दस विद्यार्थी है और दस ही का कार्य पूरा नहीं हुआ है और जिसका आप सफलतापूर्वक यदि हम कर देंगे तो हमें यहाँ इन्फॉर्मेशन मिलने लग जाएगी कि आपने सफलतापूर्वक कितना कार्य कर दिया है, जो मुझे यहाँ अभी जीरो मिल रहा है क्योंकि ऐप अभी अपडेट ही हुआ है और हमारा आकलन भी अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, इसलिए साथियों हमें यहाँ जीरो दिखाई देगा। तो आपको आपके विद्यार्थियों की इन्फॉर्मेशन यहाँ से मिल जाएगी, आप आपके विद्यार्थियों की इन्फॉर्मेशन यहाँ से ले सकते हैं। अब यदि आप आकलन यहाँ आपको जैसे मैं एक एग्जांपल बता दूं कि पहले नंबर का विद्यार्थी है, मैं इसकी ओसीआर अपलोड करना चाहता हूं। बाई चांस मैं गलती कर रहा हूं कि समय से पहले अपलोड करना चाहता हूं, परंतु इसके सम्मुख मुझे जो यहाँ एरो मिल रहा है इस पर यदि मैं क्लिक करता हूं तो ऐप हमें कार्य करने ही नहीं देगी। इस तरह की इन्फॉर्मेशन हमारे सामने अब ऐप लेकर आएगी। आकलन प्रक्रिया सत्रह अप्रैल दो हज़ार तेईस से शुरू होगी। तो अब हमें यहाँ ओके मिल रहा है, इस पर क्लिक कर लेना है। हम यहाँ अभी आकलन नहीं कर सकते और ओसीआर अपलोड नहीं कर सकते क्योंकि जो हमारी प्रक्रिया है हमारी प्रक्रिया प्रारंभ होगी। तो साथियों इस तरह से आपको ऐप को अवश्य चेक कर लेना है कि ऐप पे नया अपडेट क्या आया है। आपको ऐप से हमेशा अपडेट रहना है, तभी आप ऐप पर आसानी से कार्य कर पाएंगे। तो उम्मीद है साथियों वीडियो के माध्यम से आप ऐप से भली भांति अब परिचित हो चुके होंगे और आप ऐप पर कार्य करने के लिए भी रेडी होंगे। मैं उम्मीद करता हूं आपको ऐसा इस वीडियो से फ़ायदा मिलने वाला है। साथियों वीडियो के कमेंट बॉक्स में मुझे अवश्य बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा और यदि आप मुझसे और कोई तकनीकी सहायता लेना चाहते हैं तो वो भी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं साथियों इसी तरह के अहम अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।